ये आकाशवाणी का ईटानगर केंद्र और अरुण एफ एम 103.1 मेगाहर्ट्ज़ है। प्रस्तुत है साप्ताहिक विज्ञान कार्यक्रम ज्ञान विज्ञान। आज की कड़ी में आप सुनेंगे artificial intelligence a magical wand of modern world part two, यानी कृत्रिम बुद्धि आधुनिक दुनिया की एक जादुई छड़ी भाग दो पर एक हिंदी वार्ता। वार्ताकार हैं Shri Subu Tarang, mentor innovation hub, science centre Itanagar, department of science and technology, government of Arunachal Pradesh.
Hello listener, I am Subu Tarang, uh, the mentor of Innovation Hub from Department of Science and Technology. Advantage and disadvantage के बारे में बात करें तो बहुत सारा एडवांटेज है एआई के, जैसे इफ़िशिएंट हो जाएगा आपका डाटा एनालिसिस में, 24 आवर अवेलेबिलिटी होगा। एंड डिसएडवांटेज में जॉब का थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, कॉस्ट और इफेक्टिव रिलायबिलिटी आप ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे, डिपेंडेंसी हो जाएगा टेक्नोलॉजी पे। डिसएडवांटेज ऑफ एआई के बारे में अगर हम बात करें तो अभी जो साइबर क्राइम है ये बहुत सारा इंक्रीज हो रहे हैं एआई वॉइस क्लोनिंग के वजह से। बहुत सारा एआई के मदद से आप किसी का भी वॉइस आप कॉपी करके उसको फ़ोन कॉल करके, जैसे कि आपने किसी को फ़ोन कॉल किया और उसने बोला कि हमको अभी इमीडिएटली पैसा का ज़रूरत है, आप हमको भेज दीजिएगा, तो वो जो फ़ोन कॉल है किसी का वॉइस को कॉपी करके, तो इस प्रकार से बहुत सारा स्कैम हुआ और इंडिया में लगभग 83% लोगों ने इस स्कैम का शिकार हुआ और उसमें बहुत सारा पैसा उन लोगों ने गंवा दिया। Then, अ, बहुत सारा क्वेश्चंस है जैसे कि हम एआई का यूज़ कैसे कर सकते हैं हमारे बिजनेस या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में जिससे कि हमको और बेनिफिट हो। जैसे, अ, बहुत सारा आपका एआई टूल्स वगैरह है जिससे आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे ब्रांड 24 करके एक है जिससे कि आप पूरा आप मॉनिटर कर सकते हैं कि अभी सोशल मीडिया वगैरह में क्या न्यूज़ वगैरह ट्रेंड क्या क्या चल रहा है, वो सब का पूरा आप इस पे टूल्स में आप देख सकते हैं। जैसे आपको अपना, अ, लोगो क्रिएशन करना है, ब्रांडिंग करना है, कंटेंट क्रिएट करना है, जैसे आप तो इस ये सब के लिए आप आइडियोग्राम करके है, लोका करके, ये सब एक टूल्स है जिससे कि आप बहुत ही इजीली लोगो वगैरह ये सब ब्रांडिंग या कंटेंट वगैरह क्रिएट कर सकते हैं अपना सोशल मीडिया वगैरह के लिए। Then आपको जैसे ब्लॉगिंग के लिए इमेज वगैरह जनरेट करना है, जैसे आपको पिक्चर वगैरह लेना, उसके लिए आपको बहुत सारा फोटोग्राफर हायर करना पड़ेगा, then, अ, एडिटिंग वगैरह करना पड़ेगा, तो वो सब के लिए बहुत ही एक्सपेंसिव हो जाता है। तो आप एक छोटा सा एआई टूल्स का यूज़ कर सकते हैं जो कि बहुत ही पावरफुल है, जैसे मिड जर्नी हो गया, अ, जो कि बहुत ही पावरफुल एआई टूल्स है। Then, अ, हम जैसे वीडियो एडिटिंग करते हैं, आपका प्रोडक्ट अगर जैसे आप बिजनेस कर रहे हैं, वो प्रोडक्ट का आप एक अच्छा सा एक वीडियो बनाना चाह रहे हैं तो उसको एडिटिंग करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए बहुत ही आसान से आप रनवे एमएल करके एक जो आता है, अ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक टूल्स है जिससे कि आप बहुत ही आसानी से वीडियो एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। और जैसे आपको, अ, आपका बिजनेस जैसे या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में आपका मीटिंग होता है, ऑनलाइन मीटिंग्स वगैरह हो रहा है, आपको बहुत सारा मैसेजेस वगैरह आ रहा है, तो ये सबको ट्रैक आप कैसे हैंडल करेंगे, तो ये सब के लिए जैसे आप यूज़ कर सकते हैं फायरफ्लाई करके एक एआई टूल आता है, तो इसके मदद से आप ईमेल वगैरह को ऑटोमेटिक रिप्लाई करना वगैरह ये सब का आप यूज़ कर सकते हैं। और भी बहुत सारा चीज़ है जैसे कि आपके फाइनेंस को कैसे हैंडल करेंगे, उसके लिए क्विक बुक का आप यूज़ कर सकते हैं। देन बहुत सारा डाटा है उसको एनालाइज करना है, आपको डाटा निकाल करके उससे बहुत सारा चीज़ हम लोग डाटा से डिसीजन मेकिंग वगैरह करते हैं, उसके लिए हम गूगल एनालिटिक्स वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। तो अब एआई टूल्स में देखेंगे तो बहुत ही एडवांस एआई टूल्स बन चुके हैं अभी के समय पे। आप जैसे गूगल का म्यूज़िक मॉडल देख लीजिए, आपको टेक्स्ट बस लिखना है और उसके अकॉर्डिंगली आप म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। आपको बस टाइप करना है कि आपको किस टाइप का म्यूज़िक चाहिए, then it will create automatically. So अब एजुकेशन में अगर देखेंगे कि एआई का यूज़ हम कैसे स्टूडेंट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं एआई का, तो स्टूडेंट्स एंड टीचर्स के लिए देखिए, टीचर्स के लिए हम लोग ब्राइट क्लास करके एक एआई टूल आता है जो कि बहुत ही अच्छा एआई टूल है और उसके मदद से आप बहुत ही अच्छे से स्टूडेंट्स के लिए जैसे नोट्स वगैरह वगैरह बनाना, क्वेश्चन पेपर वगैरह बनाना, पूरा कोर्स का सिलेबस के अकॉर्डिंगली बहुत ही अच्छा एक एआई टूल है। इसके मदद से आप टीचर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो जाता है ये। देन स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारा एआई टूल्स है जैसे कि स्टेप वाइज मैथ्स है, उसके बाद जो कि मैथ्स का प्रॉब्लम वगैरह सॉल्व करने के लिए आपको बहुत ही हेल्प करता है। उसके बाद ड्यूओलिंगो करके एक आता है जो कि आपको अगर कोई भी नेट अगर लैंग्वेज सीखना है उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। क्विज गेको करके है जो कि आप कोई भी कंटेंट को क्विज में कन्वर्ट कर सकते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में। ग्रामरली वगैरह हो गया, ऑथर डॉट ए आई वगैरह हो गया, जिसके मदद से आप कोई भी मीटिंग वगैरह हो गया उसको आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, नोट्स वगैरह बना सकते हैं एआई के मदद से। सो, हम अगर एक बहुत ही कॉमन सा एक क्वेश्चन होता है कि क्या एआई हमारा जॉब ले लेगा, क्योंकि बहुत सारा लोग के अंदर मिसकंसेप्शन होता है कि अगर एआई इतना इवॉल्व हो रहे हैं तो हमारा जॉब खतरे में है। तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि एआई हमारा जॉब ले लेगा। एआई हमारा जॉब नहीं लेंगे। एआई को हम कहते हैं कि AI is not a job killer but a category killer. एक एआई जानने वाला व्यक्ति आपका जॉब ले लेंगे अगर इस हिसाब से बात करें तो। तो आपको अगर मार्केट में स्टैंड करना है तो आपको एआई का नॉलेज होना पड़ेगा, देन आप उस जॉब में स्टैंड कर पाएंगे। जिसलिए कहता है कि आपका AI won't take your job but person knowing AI will surely take your job. So एक बहुत ही बड़ा कंसर्न ये है कि according to national sample survey के अकॉर्डिंगली हमारे यहाँ पे बहुत सारा लोग है जिसको फाइल कॉपी पेस्ट करना भी नहीं आता, कंप्यूटर चलाना नहीं आता, बहुत सारा लोगों को इंटरनेट में मेल करना नहीं आता, फाइल अटैचमेंट वगैरह भेजना नहीं आता। तो बहुत सारा प्रॉब्लम्स है। तो धीरे धीरे अभी सब लोग ये टेक्नोलॉजी कैचअप कर रहे हैं, पर अभी इतना रैपिडली ग्रोइंग टेक्नोलॉजी जो एआई आ गए हैं, तो क्या हम उस लेवल पर कैचअप कर पाएंगे? ये एक बहुत ही बड़ा एक क्वेश्चन है। तो एक क्वेश्चन ये है कि हम अगर सीखना चाहें एआई के बारे में, रोबोटिक्स के बारे में, तो हम कहाँ सीख सकते हैं? अगर हम यहाँ ईटानगर है या अरुणाचल के कोई पार्ट में है तो आप हमारे यहाँ पे आकर के सीख सकते हैं। Department of science and technology आपके लिए साइंस सेंटर इनोवेशन हब पे आपके लिए ये फैसिलिटी बना करके रखे हैं, जिसमें कि आप आकर के रोबोटिक्स के बारे में सीख सकते हैं। हमारे यहाँ पे दो टाइप के रोबोटिक्स के बारे में हम लोग सिखाते हैं, जैसे आपका लेगो EV3 Mindstorm है, जो कि एक एजुकेशनल रोबोट है, जो स्टूडेंट्स के लिए हम लोग यहाँ पे स्पेशली जो फर्स्ट टाइम रोबोटिक्स और एआई के बारे में सीखना चाहते हैं तो बेसिक से हम सिखाते हैं लेगो EV3 robotics के मदद से, जिसमें कि बहुत ही सिंपल ब्लॉक कोडिंग वगैरह का यूज़ करके आप सीख सकते हैं। देन अगर आप एडवांस लेवल का अगर कोई रोबोटिक्स या एआई के बारे में सीखना चाहते हैं तो वो भी हमारे यहाँ पे आप आकर के सीख सकते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे आर्डिनो माइक्रो कंट्रोलर या नोड एमसीयू माइक्रो कंट्रोलर, या अगर आप माइक्रो प्रोसेसर के बारे में बात करें रास्पबेरी पाई वगैरह हो गया, आईओटी प्रोजेक्ट्स वगैरह हम लोग यहाँ पे डेवलप करते हैं। तो इस टाइप का जो एडवांस टेक्नोलॉजी वगैरह है, आप यहाँ पर आ कर के इनोवेशन हब साइंस सेंटर पे आ कर के आप यहाँ पे सीख सकते हैं। और हमारे department of science and technology जो है बहुत सारा प्रोग्राम कंडक्ट किए हैं ये जो एआई और रोबोटिक्स के ऊपर में। जैसे हमारे हमने हमारे डिपार्टमेंट ने नामसाई जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है उसमें 100 गवर्नमेंट स्कूल्स के लिए रोबोटिक अवेयरनेस का प्रोग्राम कंडक्ट किया, जिसमें लगभग 5000 स्टूडेंट्स को प्रॉफिट हुआ। And not only students but हम लोग ने वहाँ पे जा कर के टीचर्स के लिए भी ट्रेनिंग प्रोग्राम अरेंज किया, जिसमें दो टू हंड्रेड टीचर्स को हम लोग रोबोटिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स का ट्रेनिंग प्रोवाइड किए। उसके बाद आ, हमारे ईटानगर कैपिटल रीजन नाहरलगुन और निर्जुली के एरिया जितने भी स्कूल्स हैं, government school and some private schools also we have conducted this robotic awareness program. और बहुत सारा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग वगैरह भी हम लोग ने यहाँ पे कंडक्ट किए, जैसे राजीव गांधी पॉलीटेक्निक जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए हम लोग ने यहाँ पे artificial intelligence, robotics and IoT project भी हम लोग ने यहाँ पे किया है। और एवरी ईयर एट ऑफ दिसंबर पे हमारे अरुणाचल प्रदेश साइंस सेंटर में रोबोटिक कंपटीशन हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं एंड डब्ल्यू आर ओ करके एक इंटरनेशनल रोबोटिक कंपटीशन है, उसमें भी हम लोग पार्टिसिपेट करते हैं। ये तो था कुछ इंफॉर्मेशन आईओटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। तो अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट पर भी जा कर के आप चेकअप कर सकते हैं, या हमारे Instagram, Facebook page Innovation Hub Itanagar करके उसमें भी आप जा कर के इसका बारे में, जैसे एआई के बारे में आप और जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे साप्ताहिक विज्ञान कार्यक्रम ज्ञान विज्ञान। आज की कड़ी में आपने सुना Artificial Intelligence-A Magical Wand of Modern World Part 2, यानी कृत्रिम बुद्धि आधुनिक दुनिया की एक जादुई छड़ी भाग 2 पर एक हिंदी वार्ता। वार्ताकार थे Shri Subu Tarang, Mentor Innovation Hub, Science Centre Itanagar, Department of Science and Technology, Government of Arunachal Pradesh.